Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने फाइनल Result जारी कर दिया है, यानी mbbs bds counselling के लिए first round का फाइनल seat अलॉटमेंट जारी कर दिया है। इसको आप इसकी वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। इसके बाद में जिन कैंडिडेट्स को seat अलॉट हो गई है और वो रिपोर्टिंग करना चाहते हैं, वो अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर लें। इसमें अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको न्यू registration पर क्लिक करना होगा। इस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में अलॉटमेंट लेटर का वहां ऑप्शन मिलेगा। वो मैं आगे आपको बता देता हूं कि अलॉटमेंट लेटर आपको कैसे डाउनलोड करना है। अभी MCC ने जो notice दिया है उसके अकॉर्डिंग थर्टी फर्स्ट जुलाई 23 सुबह 10 बजे से लेके ये रिपोर्टिंग स्टार्ट हो गई है। 4 अगस्त 23 लास्ट डेट रहेगी first round के रिपोर्टिंग की MCC की। अब इसमें कुछ सीटें नहीं आई हैं राउंड वन में, वो सीटें राउंड टू में आएंगी। इस प्रकार का notice भी MCC ने दिया है। राउंड टू में हमें काफी सारी सीट्स देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं कि राउंड वन में जिन कैंडिडेट्स को ज्वाइन करना है वो अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के बाद उस अलॉटमेंट लेटर पर नोडल ऑफिसर के नंबर लिखे हुए हैं, उनसे आप एक बार कांटेक्ट कर लें जाने से पहले और उनसे जो आपके जरूरी डाउट्स है वो क्लियर कर लें, क्या-क्या आपको रिपोर्टिंग के समय जरूरत है। तो आप एक बार नोडल ऑफिसर से जरूर बात कर लें जो आपके अलॉटमेंट लेटर पर लिखा हुआ है। राउंड वन ज्वाइनिंग के टाइम पर आपको अपग्रेडेशन का ऑप्शन देना है। अपग्रेड अगर आप seat को करना चाहते हैं तो, अगर आप उस seat को फाइनल रखना चाहते हैं, आगे फर्दर आप Counselling नहीं करवाना चाहते तो अपग्रेड का ऑप्शन में आप नो फिल कर दें, अदरवाइज यस फिल करें। ये आपको कॉलेज से फिल करवाया जाएगा जब आप रिपोर्टिंग की फॉर्मेलिटीज पूरी करेंगे। तो इसमें जो first round है वो भी, उसमें भी आप अपग्रेड कर सकते हैं और second राउंड में भी अपग्रेड कर सकते हैं, यानी थर्ड राउंड तक आप अपग्रेड कर सकते हैं इसमें MCC में। अब जिन कैंडिडेट्स को seat अलॉट हो गई है और वो seat पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो तो एडमिट कार्ड अपना सॉरी अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करके उस seat पर ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं वो फ्री एग्जिट ले सकते हैं। फ्री एग्जिट का मतलब इसमें आपको अभी कुछ भी नहीं करना है। अभी आपको seat अलॉटमेंट होने के बाद में कोई process करने की आवश्यकता नहीं है। second राउंड की चॉइस फिल करनी है और उसके बाद में seat अलॉट करवानी है। तो वो फ्री एग्जिट ले सकते हैं, उनको किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है, नहीं सिक्योरिटी मनी का नुकसान है और नहीं आ, वो आगे उनकी एलिजिबिलिटी भी बनी रहेगी, कोई नुकसान नहीं है एलिजिबिलिटी का भी।
अब बात करते हैं इसमें जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई है उनको क्या Documents upload करने हैं। तो ये MCC ने एक notice दे दिया है कि ये जरूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। अगर कोई कैंडिडेट उस seat पर ज्वाइन करना चाहता है तो उसको Documents upload की ये ऑप्शनल है, वो करना चाहे तो कर सकता है, अदरवाइज नहीं करना चाहे तो वो नहीं भी कर सकता है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। Documents upload सभी को करना है, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है। अभी काफी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि उनको first round में seat तो अलॉट हो गई है, तो क्या उनको भी Documents upload करने हैं? तो ये उनके लिए भी ऑप्शनल ही है, जरूरी नहीं है कि उनको Documents upload करने हैं। वो second राउंड में उनको seat मिल जाएगी तो उस समय भी वो Documents upload कर सकते हैं। तो Documents upload करने का इतना बड़ा इश्यू नहीं है। ऐसे कैंडिडेट जो seat नहीं लेना चाहते, फ्री एग्जिट लेना चाहते हैं और जिन्होंने Documents upload कर दिया है या करेंगे तो भी उनको कोई किसी प्रकार का नुकसान नहीं है। MCC के पोर्टल पर Documents upload कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे तो भी किसी कैंडिडेट को कोई नुकसान नहीं है। ये क्लियरली दिया हुआ है MCC के notice में कि ये ऑप्शनल है, Documents upload करना ऑप्शनल है इसमें। अब Documents कैसे upload करना है, तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको seat अलॉटमेंट Result शो होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। एक तो व्यू seat अलॉटमेंट Result है और इसमें डाउनलोड seat अलॉटमेंट लेटर है और upload Documents है। तो पहले आप seat अलॉटमेंट Result पर क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपका रिजल्टमेंट, ये अलॉटमेंट शो होगा और इसके बाद में डाउनलोड seat अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करके आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर लें और फिर upload Documents पर क्लिक करके अगर आप Documents upload करना चाहते हैं तो टेंथ की मार्कशीट upload होगी 20 से 300 केबी के बीच में पीडीएफ फॉर्मेट में है। सारे के सारे Documents आपको पीडीएफ में करने होंगे और ये 20 से 300 केबी के बीच में करने होंगे। तो टेंथ की मार्कशीट ओब्लिक सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट। कई ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी मार्कशीट भी एक ही होती है, सर्टिफिकेट भी एक ही होता है, तो दोनों जगह एक ही सर्टिफिकेट upload कर दें, मार्कशीट upload कर दें, ट्वेल्थ की मार्कशीट भी कर दें उसी में और उसी में सर्टिफिकेट भी upload कर दें जिनका एक ही में लिखा होता है, क्योंकि मार्कशीट पर अगर फोटो लगी है और उसमें मार्कशीट कम सर्टिफिकेट लिखा हुआ है तो वो एक ही है, उसमें दोनों जगह आप एक ही चीज upload कर सकते हैं। नीट का रैंक कार्ड यानी कि जो आपका स्कोर कार्ड है, Result है, उसकी कॉपी यहाँ upload करें। इसके बाद एडमिट कार्ड upload करें और डेट ऑफ बर्थ की जगह अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है तो वो upload कर दें, अदरवाइज टेंथ की मार्कशीट यहाँ आप अपलोड कर सकते हैं, वो मान्य है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उसके बाद में सबमिट करके आप प्रीव्यू देख सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स के बारे में डाउट्स थे स्टूडेंट को। बाकी आगे वाले राउंड्स के बारे में, एलिजिबिलिटी के बारे में हम आगे आपको बता देंगे। मेन यही था, स्टूडेंट को काफी डाउट हो रहा था, तो Documents upload को लेके किसी स्टूडेंट को कोई टेंशन करने की आवश्यकता नहीं है। जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई है उनको भी करने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शनल है ये, और जिनको नहीं हुई है उनको भी करने की आवश्यकता नहीं है, ये ऑप्शनल है। अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं भी कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी first round की रिपोर्टिंग के बारे में। फिर भी आप अपना एक बार नोडल सेंटर से जरूर बात कर ले, जो आपका अलॉटेड इंस्टीट्यूट है उससे जरूर बात कर लें। अगर नोडल ऑफिसर के नंबर नहीं लग रहे हैं तो जो हेल्पलाइन नंबर हैं उनकी वेबसाइट पर, उनसे आप एक बार बात करके उसके बाद ही प्लानिंग करें इसमें। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।